हाय दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करूंगा आपका हमारे आज के इस वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि resolution for bank account opening को कैसे बनाते हैं। कंपनी को इनकॉर्पोरेट करने के बाद जब आपको इनकॉर्पोरेशन का सर्टिफिकेट मिल जाए उसके बाद आपको bank account open करना होता है। तो bank account open करने के लिए आपको एक डॉक्यूमेंट बनाना है जिसका नाम है resolution for bank account opening. तो इस रेजोल्यूशन को कैसे बनाते हैं इसका फॉर्मेट मैं आज आपको दिखाने वाला हूं। और जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं फॉर्मेट ओपन है, मैं इसको बड़ा करता हूं और यहाँ पे देख सकते हैं आपको सबसे ऊपर लिखा हुआ है on the letter head of the company. यहाँ पे आपको अपने कंपनी का नाम लिखना है, जो भी आपकी कंपनी का नाम हो। उसके बाद सी I N number लिखना है। उसके बाद आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, certified true copy of the resolution pass at the meeting of the board of the director. ठीक है, name of the company on week day and date, day, month, year, register office of the company at address at eleven A M. यहाँ पे आपको सिंपल लिखना है कि रेजोल्यूशन जो है वो बोर्ड मीटिंग में पास किया गया, ठीक है, और इस डेट को और इस दिन को इस साल में बोर्ड मीटिंग हुआ। और यहाँ पे रजिस्टर ऑफिस जो है कंपनी का वो डालेंगे और टाइम डालेंगे कितने बजे रेजोल्यूशन को पास किया गया, ठीक है। यहाँ पे आप उसके नीचे देख सकते हैं लिखा हुआ है opening of company bank account with bank name, branch name. यहाँ पे आपको बैंक नेम और ब्रांच नेम डालना है। यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं क्या लिखा है, the chairman explained the need for opening the bank account of the company with the bank name, branch address. The board discuss the need to open the bank account for operational convenience and pass the following resolution. यहाँ पे सिंपल लिखा गया कि जो चेयरमैन है कंपनी के वो महसूस करते हैं कि कंपनी का बैंक अकाउंट होना चाहिए और इस बैंक के साथ होना चाहिए। और उसके बाद का पॉइंट लिखा है, बोर्ड ने डिस्कस किया कि हम bank account open कर रहे हैं ताकि हमारे ऑपरेशन में आसानी हो और इस ज़रूरत को महसूस करते हुए हमने जो रेजोल्यूशन को पास किया। उसके नीचे आप देख सकते हैं रिजॉल्व डेट में लिखा हुआ है जो भी आपके पॉलिसी है कि आप कैसे पेमेंट करते हैं, कैसे आप हैंडल करेंगे अपने बैंक अकाउंट को और फॉरेन ट्रांजैक्शन को, जो भी बातें हैं उसके नीचे लिखेंगे। उसके आप नीचे देख सकते हैं resolve further that bank is hereby requested the following. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको क्या क्या चाहिए, कॉर्पोरेट बैंकिंग चाहिए, आपको फ़ोन बैंकिंग चाहिए, आपको debit card, A T M card services चाहिए, जो भी चाहिए आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। उसके नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे मेंशन करना है आपको ऑथोराइज सिग्नेटरी। यहाँ पे आपको ऑथोराइज सिग्नेटरी जो है वो मेंशन करना है कि आपके बैंक अकाउंट का ऑथोराइज सिग्नेटरी कौन होगा जो आपके कंपनी के बैंक अकाउंट को मैनेज करेगा। आप यहाँ पे तीन दे सकते हैं और लिमिट बता सकते हैं कि कितने लिमिट तक वो मैनेज करेंगे, ठीक है। उसके नीचे हम देखेंगे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसा कि लिखा हुआ है this resolution shall remain in force until notice in writing of the withdrawal cancellation is given to the bank by the company, ठीक है। और उसके नीचे है certified true copy, name of the company and name of the director sign करना है, D I N number लिखना है और डेट लिखना है।
इस फॉर्मेट में वो सारी बातें लिखी गई हैं जो एक स्टैंडर्ड कंपनी फॉलो करती है। तो आप इसका बखूबी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आप इसको पढ़ सकते हैं। आप अपना email address just comment box में टाइप कीजिए, मैं आपको ये template आपके ईमेल एड्रेस पे भेज दूंगा। आप इसको बढ़िया से पढ़ सकते हैं और अपने हिसाब से इसको चेंज भी कर सकते हैं, और जैसा आपको ठीक लगे वैसा चेंज करके आप इस रेजोल्यूशन को बोर्ड से पास करके बैंक अकाउंट में दे सकते हैं, ताकि आपके कंपनी का बैंक अकाउंट खुल जाए दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे channel को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। Thank you for watching this video. Bye bye.